इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Atonext 18 Tablet एक दवा है जिसका उपयोग अटेंशन डेफिसिट हाइपरएक्टिविटी डिसऑर्डर, बच्चों में खराब एकाग्रता, अतिसक्रियता और सीखने में कठिनाई के कारण एक व्यवहार विकार के उपचार में किया जाता है। यह ध्यान अवधि, एकाग्रता में सुधार करने और आवेगी व्यवहार को कम करने में मदद करता है। Atonext 18 Tablet का उपयोग खाने के साथ या बिना करें। रक्त में एक समान स्तर बनाए रखने के लिए इस दवा को प्रत्येक दिन एक निश्चित समय पर लेने की सलाह दी जाती है। यदि आपको कोई खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। इस दवा को अचानक बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके लक्षण और खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में सिरदर्द, मतली, उल्टी, भूख में कमी, पेट में दर्द, हृदय गति में वृद्धि और उच्च रक्तचाप शामिल हैं। हालांकि ये दुष्प्रभाव अस्थायी हैं और आमतौर पर कुछ समय में अपने आप ठीक हो जाते हैं। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये कम नहीं होते हैं या आपको परेशान नहीं करते हैं। यह दवा चक्कर आना और नींद आने का कारण बनती है, इसलिए जब तक आप यह न जान लें कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। अगर आपको किडनी, हृदय, लीवर से जुड़ी कोई समस्या है या पहले कभी दौरे पड़ चुके हैं, मिर्गी या दौरे पड़ चुके हैं, तो Atonext 18 Tablet लेने से पहले अपने डॉक्टर को सूचित करें। अपने मूड या व्यवहार में कोई असामान्य परिवर्तन, नए या बिगड़ते अवसाद या यदि आपके पास कोई आत्मघाती विचार है तो अपने डॉक्टर को सूचित करें। यह दवा आपके रक्तचाप को बढ़ा सकती है, इसलिए बेहतर होगा कि इसे नियमित रूप से मॉनिटर करें और परेशान होने पर अपने चिकित्सक से परामर्श करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।